कक्षा छः में पढ़ने वाली एक छात्रा के पेट में अचानक से दर्द उठने लगता है। वह रोते हुए अपनी मैम के पास जाती है, जाकर कहती है कि मैम मेरे पेट में बहुत तेज का दर्द उठ रहा है। वह मैम उसकी उसको दवा देती हैं, लेकिन दवा मिलने के बाद भी इस लड़की को आराम नहीं मिलता। तब उस लड़की को उसके घर छोड़ दिया जाता है, जाने दिया जाता है। जैसे घर जाती है, बार बार दरवाज़ा खुलवाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन दरवाज़ा खुला नहीं रहा था। आखिरकार काफ़ी देर के बाद जब दरवाज़ा खुलता है तब माँ भी निकल कर आती है और उसके ताऊजी का बेटा भी, यानी कि उसका भाई। लड़की ने जब यह दृश्य देखा तो इस बात को लेकर उसने किसी से कुछ नहीं कहा, चुपचाप रही, शांत रही। लेकिन अगली बार उसने अपनी माँ को अपने ही ताऊजी के बेटे के साथ आपत्तिजनक स्थिति में देखा, तब उसने अपनी माँ से कहा कि यह तो शायद गलत है। और जैसे ही इस बात का उसके ताऊजी के बेटे को पता चलता है तो उसके भाई ने उसको बहुत डांटा फटकारा, कहा कि भविष्य में तुमने इस बात को दोहराने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। वो लड़की डर जाती है, सहम जाती है और इस बात को कभी अपनी जुबान पर नहीं लेकर आती। जब लड़की के बड़े भाई को इस बात का पता चलता है कि माँ का और ताऊ जी के बेटे के साथ दोनों के आपत्तिजनक रिश्ते हैं, तो उस बात को लेकर लड़का थोड़ा सहम जाता है, परेशान हो जाता है, ना तो माँ से कुछ कह पाता है ना ही भैया से कुछ कह पाता है। लेकिन इस रिश्ते की गूंज न केवल उस घर के अंदर थी बल्कि पूरे आसपास के लोगों को भी पता चल जाती है। और जैसे ही बाहर से बातें जब अंदर घर में लौट कर आती हैं, तब उस लड़के ने अपनी ही माँ के इस रिश्ते पर ब्रेक लगाने की कोशिश की, अपनी माँ के कदमों पर भी ब्रेक लगाने की कोशिश की। फिर कुछ ऐसा होता है जिसकी किसी ने भी कल्पना नहीं की थी।